कल भी उत्तर प्रदेश में, कानपूर में, मेट्रों के उद्गाटन के लिए प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी वहां मौजूद थे, रैली को संबोधित करने गए थे, एक बहुत ही भव्य और एतिहासिक रैली को उन्होंने कल संबोधित भी किया, आज अकबारों में उन विश्यों को लेकर, कुछ गंभीर टिपणिया समाजवादी पार्टी पे हुई है, समाजवादी पार्टी किस प्रकार से उस रैली में, एक तरह से उस रैली को खतम करनी की साजिश, उस रैली में दंगा भढ़काने की कोशिश, शहर में दंगा काने की कोशिश कर रही थी, ताकि प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी जी के रैली पे उसका असर पड़े, आज कई अकबारों ने बहुत गंभीरता के साथ इस विशय को छापा है, जो भी अकबारों से हमें मिला है, मैं आप से साज़ा कर रहा हूँ, आप इस शर्यंत्र को सम मोदित किया, उससे ठीक पहले सोशियल मीडिया के माध्यम से एक वीडियो वाइरल हुआ, उस वीडियो में आप देख सकते हैं, भारतिय जनता पार्टी की एक गाड़ी थी, एक कार थी जिसमें भारतिय जनता पार्टी के पोस्टर लगे हुए थे, उसमें कुछ स्टिकर् प्रधानमंत्री जी का भी एक पोस्टर गाड़ी के पीछे लगा हुआ था भाश्पा की गाड़ी के रूप में उस गाड़ी को सजाया गया था और बीच चुराहे में गाड़ी को रोक करके लाल टोपी पहने सपा के कारेकरता उस गाड़ी को तोड़ रहे थे उस गाड़ी क करने की कोशिश की गई ये सब हमने देखा है आपको जानके आश्चरी होगा कि इसके पीछे की सच्चाई कितना गंभीर है ये घटना जहां हुई है वो नौबस्ता हमीरपूर रोड है नौबस्ता हमीरपूर रोड कानपूर में और उसके बीच में स्थित बंबा चौराहा बंबा चौराहा का ये वीडियो है जिसमें गाड़ी पकड़ा गया है गाड़ी को जलाने की कोशिश की गई है गाड़ी को तोड़ी गई है और जो लोग ये तोड़फोड कर रहे थे इस गाड़ी के साथ वो सपा छात्र सभा के राष्ट्रे सचिव भी बहां मौजूद सपा का समाजवादी पाटी की जो शात्र सभा है स्टूडन्स विंग है उस शात्र सभा के जो सचिव है सेकरेटरी हैं जिनका नाम अगबारों ने सचिन केशरवानी के रूप में लिखा है वो उस वीडियो में मौजूद थे ये पुलीस ने पता लगाया है तो सपा के कार करता हुने गाड़ी तोड़ा बाद में जब CCTV फूटेज के माध्यम से और पुलीस लगा करके जाच की गई तो मालूम पड़ा कि दरसल ये जो गाड़ी थी ये भारती जनता पार्टी के किसी कारेकरता की गाड़ी नहीं थी ये गाड़ी भी समाजवादी पार्टी के ही का हमोफलाज किया गया था इस गाड़ी को इस प्रकार से सजाया गया था मानू ये भारती जनता पार्टी की गाड़ी है और इस गाड़ी को तोड़ा गया आगजनी की कोशिश की गई इसको चकना चूर कर दिया गया और इस वीडियो को शूट करके रैली के स्थान के पास इ इस संदेश को सोशियल मीडिया के माध्यम से भेजा गया, ताकि जो भारती जंता पार्टी के कारे करता हैं, वो इसे देख करके बढ़क जाएंगे, स्थानिय लोग इसे देख करके बढ़क जाएंगे, और मार पिटाई की विवस्ता वहाँ आरंब हो जाएगी, वहाँ आग सोच सकते हैं जो आधर्निय प्रधानवंत्री नरेंद्र मोदी जी ने एक सभा में कहा था लाल टोपी मतलब खत्रे की निशानी लाल टोपी मतलब खत्रा आज ये बात बिल्कुल सपष्ट होता नजरा रहा है सत्य होता नजरा रहा है गुंडाराज क्या होता है आप इनकी ग प्रकार से अगर आप विकास के साथ खड़े होंगे तो हम इस प्रकार से आपको द्वस्त कर देंगे ये काम कौन करता है ये काम माफिया करती है ये काम गुंडा राजवाले करते हैं कि अपने माफिया राज के दबदबा को स्थापित करने के लिए to establish the fear factor amongst the people you propagate such kind of videos and you announce your presence you advertise your presence ये और कुछ नई है ये advertisement है अपने गुंडा राज का समाजवादी पाटी द्वारा है और इसमें कोई दोमत नहीं है जिस प्रकार की माफिया राज समाजवादी पाटी के समय में उत्तर प्रदेश ने और भारत ने देखा है जिस प्रकार की माफिया के dons के साथ चलित रहें अकबारों में यह भी छता है कि यह जो छेत रहें नौबस्ता हमीरपूर रोड वो एक मुस्लिम बहुली छेत रहें वहां इस प्रकार से गुंड़ाई करके आप दंगा भढ़काने की कोशिश करते हैं स्वभाविक रूप से आप चाहते थे वहां हिंदू-मुस सबका साथ, सबका विश्वास, सबका विकास, सबका प्रयास हमारे कारेकरताओं ने एक ही धे के साथ हम आगे बढ़े हम इस उकसाने में नहीं आए किन्तु आज समाजवादी पाटी पूरी तरह से एक्स्पोज हुई है